हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ एक और नई रेसिपी moong dal ke kofte wali kadhi. इससे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करना और हाँ, मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना ताकि मैं ऐसे ही नई नई रेसिपी आपके साथ शेयर कर सकूँ। और हाँ, बेल आइकन ज़रूर दबाना। तो फ्रेंड्स, आइए बनाते हैं moong dal ke kofte wali kadhi. मैं आपसे स्टेप बाय स्टेप डिस्कस करने जा रही हूँ, आपको रेसिपी बताने जा रही हूँ। सबसे पहले एक कटोरी moongdal को चार घंटे के लिए भिगो दे। moongdal को पानी हटाकर अच्छे से पीसना है, तो आपको कोशिश करनी है कि moongdal में बिल्कुल भी पानी नहीं रहे, अच्छे से स्ट्रेन होना चाहिए, अच्छे से पानी हटाना है। फिर उसको पीस ले। पानी अच्छे से हट गया तो kofte अच्छे बनते हैं। अब आपको lauki को ग्रेट करना है, अच्छे से कीसना है और उसको भी चालनी पर रख देना है ताकि उसका भी पानी निकल जाए। आपको हाथ से थोड़ा सा दबाना भी है क्योंकि lauki भी पानी छोड़ती है, तो हमें ये पानी अभी नहीं चाहिए। बाद में हमें क्या करना है, जो lauki में से जो पानी निकलेगा वो हमें अपनी कढ़ी में ऐड कर देना है। ओके, तो आपने lauki को ग्रेट किया और उसको इसमें जो moongdal पीसी है उसमें डाल देना है। अब आपको क्या करना है, इसमें मसाले डालने हैं। अक्खा धनिया, अक्खा मतलब होल धनिया, सौंफ, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी, स्वाद के अनुसार नमक और ज़रूरत लगे तो अगर आप खाते हो तो जिंजर गार्लिक पेस्ट भी डाल सकते हैं। अब इसमें कोरिएंडर लीव्स मतलब हरा धनिया और हरी मिर्ची काट के डाल ले। सबको अच्छे से मिक्स कर लीजिए और इसके गरम-गरम पकौड़े उतार लीजिए। अब कढ़ी के लिए आपको क्या करना है, आपको लेना है एक कटोरी दही है ना, तो उसके ऊपर दो कटोरी पानी लेना है और एक टेबलस्पून बेसन लेना है और सबको बीटर से अच्छी तरह बीट कर लीजिए, मिक्स कर लीजिए। अब आपको उस टोप में जिसमें आपने ये दही को बीट किया है ना, उस टोप में आपको थोड़ी सी हल्दी, लाल मिर्ची पाउडर, थोड़ा सा धनिया पाउडर और नमक डाल देना है। अब हमें इसी टोप में छोंक लगाना है। तो छोंक के लिए आपको एक छोंक वाली चम्मच तैयार करके रखनी है। उस चम्मच में आपको तेल लेना है, उसमें राई डालनी है, कड़ी पत्ता, हरी मिर्ची, हींग, ये सब डाल के आपको छोंक लगा देना है और ये छोंक इसमें टोप में डाल देना है और कंटिन्यूस आपको चम्मच से हिलाते रहना है। जब तक उबाल नहीं आए तब तक आप उसको लगातार मिलाते रहना है और गैस भी आपको मीडियम रखनी है। उबाल आने पर क्या करना है, आपको ये जो पकौड़े उतारे हैं ना हमने, इसे डाल देना है और फिर गैस धीरे कर दे, दस मिनट तक इसको उबलने दे। इससे क्या होगा, ये आपने जो पकौड़े डाले एकदम सॉफ्ट हो जाएँगे कढ़ी में जाके ही। अब इस कढ़ी को दूसरे बर्तन में निकाल ले और हरे धनिया और हरी मिर्ची जो भी आप, आपको डालना है उसे गार्निश करें। Thank you.